हेलो दोस्तों, आप सबका मेरे channel craft and kitchen by S S पर स्वागत है। आज हम बनाएँगे बेसन के लड्डू। उसके लिए मैंने ये 200 ग्राम काजू लिए और 200 ग्राम बादाम लिए और ये एक कप नारियल लिया है कसा हुआ। इन दोनों को हम मिक्सी में डाल के पीस लेते हैं, काजू और बादाम को। नारियल को हम नहीं पीसेंगे। ये मैंने बेसन लिया है, ये थोड़ा एक किलो से ज़्यादा है, उसको हम बचा लेंगे। ये एक किलो हमने घी लिया है। ये मैंने काजू और बादाम को पीस के पाउडर बना लिया है इसका। ये नारियल मैंने ऐसे ही रखा है। गैस चला दिया, उस पर कढ़ाई रख दी है। कढ़ाई गर्म होती है, तब तक हम घी निकाल लेते हैं। कढ़ाई गर्म हो जाएगी, इसमें घी डाल देंगे ताकि हमारा घी भी गर्म हो जाए। ये मैंने इसमें डब्बे में से घी निकाल के डाल दिया है। इसको अभी गैस तेज़ रखनी है ताकि घी हमारा गर्म हो जाए। इसको सारा घी डालने के बाद इसको हम चलाते रहेंगे। बेसन हम तब डालेंगे जब घी सारा गर्म हो जाएगा। धीरे धीरे घी गर्म हो रहा है। सर्दी है, थोड़ा टाइम लगाता है। ये हमने चला दिया है इसको। घी हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें बेसन डाल देते हैं। थोड़ा बेसन हमें बचा लेना है क्योंकि वो एक किलो से ज़्यादा है। बाकी का बेसन मैंने इसमें डाल दिया। इसको हम अच्छे से मिला देंगे। और इसको चलाते हुए भून लेंगे। बेसन मैंने मोटा वाला लिया है। मोटा बेसन आता है लड्डू के लिए, ये वो बेसन है। तो ये इसको हम अच्छे से चलाते रहेंगे। गैस मीडियम रखनी है। मीडियम गैस पे चलाते हुए इसको भून लेना है। जब ये भुनेगा, इसमें अच्छी सी खुशबू आने लगेगी और रंग भी इसका बदल जाएगा।
हम इसको तब तक चलाते रहेंगे। बेसन को भुनने में कम से कम आधा घंटा लग जाता है। थोड़ा थोड़ा कलर चेंज हो रहा है इसका। इसको हमें छोड़ना नहीं है, चलाते रहना है। इसी तरह चलाते रहेंगे। मगर गैस मीडियम ही रखनी है, तेज़ गैस पे नहीं भूनना है इसको। ये इसका कलर बदल चुका है, खुशबू भी आने लगी है। देखिए इसका कलर बदल चुका है। तो हमारा बेसन भी भुन चुका है। गैस बंद कर देते हैं और इसको चलाते रहेंगे। अब इसमें हम नारियल डाल देते हैं। ये कसा हुआ नारियल है और ये काजू और बादाम का पाउडर जो बनाया था उसको भी हम इसी में डाल देंगे और अच्छे से मिला देंगे इसको। चलाते हुए इसको मिलाते रहेंगे। ये ठंडा भी हो जाएगा और मिक्स भी हो जाएगा। ये ठंडा हो चुका है बेसन हमारा। अब इसमें हम बूरा डाल देंगे। एक किलो मैंने बूरा लिया है। ये किराना स्टोर पे आराम से मिल जाती है। ये बूरा मिलाने के बाद अच्छे से मिल गई है इसमें बूरा। इसके अब हम ठंडा होने पे लड्डू बना देंगे। ये हम इसके लड्डू बना के तैयार कर लिए। सारे लड्डू बन चुके हैं। ये सर्दी में खाने चाहिए। ये सभी के लिए अच्छे होते हैं सर्दी में खाने के लिए। कोई भी खा सकता है इनको। तो बनाइए और खाइए। आपको मेरे बनाए लड्डू कैसे लगे? मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।